हेलो एवरीवन, मेरा नाम संदीप बर्मन है और welcome to Sandip Burman skill YouTube channel. और आज जो हम लोग टॉपिक देखेंगे वो है आपका PPE. PPE यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है Personal Protective Equipment. तो आज हम लोग इसके बारे में जानेंगे कि कौन-कौन सा Personal Protective Equipment हमको जानना ज़रूरी होता है। किसी भी construction electrical working site पे अगर हम काम कर रहे होते हैं तो हमें कौन-कौन सा Personal Protective Equipment पहनना होता है, ठीक है। तो आज उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए डिटेल में देखते हैं आज के लेक्चर को, आज के क्लास को। चलिए, तो सबसे पहले PPE आपसे पूछा जाता है, what is the full form of PPE. तो PPE का जो फुल फॉर्म होता है, जो पहला पी है उससे होता है पर्सनल, दूसरा पी जो है यहाँ पर प्रोटेक्टिव, और ई से होता है इक्विपमेंट। यानी कि अगर मैं PPE की बात करूँ तो PPE का मतलब होता है Personal Protective Equipment. अब ये Personal Protective Equipment एक्चुअली में है क्या? तो those equipments which protects ourselves, ourselves मतलब हम लोग खुद को, हमें, ठीक है। Those equipment protect ourselves at construction working site from any kind of hazard, किसी भी तरीके के हैजार्ड से अगर हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, सुरक्षित रखता है। और any kind of near miss, और किसी भी तरह के नियर मिस। अब हैजार्ड और नियर मिस का मतलब क्या हो रहा है? अब हैजार्ड और नियर मिस का मतलब होता है ऐसा इंसिडेंट जिसके घटने से कोई बड़ी दुर्घटना हो सकती थी, ठीक है। मान लीजिए आपके सर के ऊपर हथौड़ा गिर गया, ठीक है, जो हैमर है वो गिर गया। मान लीजिए स्क्रू ड्राइवर से आप कोई नट टाइट कर रहे थे, वो स्लिप हो करके क्या हो गया, वो आपके पैरों पे गिर गया। समझ में आ रहा है? जिस तरह का ये, इन सबको क्या बोलते हैं हम लोग, नियर मिस हैजार्ड बोलते हैं, ठीक है। नियर मिस भी बोला जाता है और हैजार्ड भी बोला जाता है। तो those equipment which protect ourselves at construction working site from any kind of hazard or near miss is known as personal protective equipments, ठीक है। तो PPE का फुल फॉर्म क्या हो गया, Personal Protective Equipments. और ये ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो हमें बचाते हैं, किस तरह से प्रोटेक्ट करते हैं, बचाते हैं, सुरक्षित रखते हैं हैजार्ड से और नियर मिस जैसी दुर्घटनाओं से, जो बहुत बड़ी दुर्घटना बन सकती है आगे जा कर के। तो इसे ही क्या बोलते हैं हम लोग, Personal Protective Equipment बोलते हैं। तो ये Personal Protective Equipments टोटल आठ होते हैं। कितने होते हैं टोटल? आठ Personal Protective Equipments होते हैं। अब हम लोग देखेंगे कौन कौन से आठ Personal Protective Equipment है। तो सबसे पहला है आपका हेलमेट, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं Safety Helmet. क्या बोलते हैं इसे हम लोग? Safety helmet. ये आपका सबसे पहला Personal Protective Equipment है।
क्या सेव करता है आपके ये हेड को आपका सेव करता है। अभी हम लोग सिर्फ नाम देखेंगे, ये आपका PPE का पहला पार्ट होगा, Personal Protective Equipment का पहला पार्ट होगा इसका, ठीक। और एक नेक्स्ट पार्ट आएगा पार्ट टू, जहाँ पर हम लोग उसको डिटेल में जानेंगे कि Safety Helmet किस तरह से प्रोटेक्ट करते हैं हमारे हेड्स को, ठीक है, कब पहनना चाहिए, कैसे पहनना चाहिए, सब सारी जानकारी हम लोग देखेंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। ये PPE का पहला पार्ट होगा। चलिए, तो सबसे पहला क्या था मैं बता रहा हूँ आपका Safety Helmet. Safety Helmet ये दिख रहा है आप लोगों को, ये येलो कलर का हेलमेट जनरली होता है, जनरली असिस्टेंट इलेक्ट्रीशियन वर्कर्स लोग पहनते हैं इसे, ठीक है। और ये जो हेलमेट है आपके हेड को प्रोटेक्ट करता है। जो नेक्स्ट है वो है आपका Safety Goggles to protect your eyes. आपकी आंखों को बचाने के लिए हम लोग ये Safety Goggles को पहनते हैं हम लोग, ठीक है। ये पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट होता है और वाइट कलर का होता है और पूरे आइज़ को आपका कवर कर लेता है बहुत अच्छे तरीके से। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग Earplugs, ठीक है। ये भी आपका एक Personal Protective Equipment है। हाई हाईली नॉइज़ एरिया में काम कर रहे हो जब आप, तो आपको ये Earplugs आपके कानों में लगाना पड़ता है ताकि आपके जो हाईली नॉइज़ एरिया है, जो नॉइज़ है वो आपके कानों तक ना पहुंचे और आपकी जो ईयरबड है और आपकी जो, जो सुनने की शक्ति है वो ठीक रहे, ठीक है ना। ऐसा नहीं हो कि बहुत ज़्यादा हाईली आवाज़ सुन ली और आपको माइग्रेन हो रहा है, सर दर्द हो रहा है और कुछ दिन के बाद अगर लगातार आप काम कर रहे हो तो आप ऊंचा सुनने लगो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया Earplugs. Next dust mask, ठीक है। आप जो देख रहे हो डस्ट मास्क है ये, ये जो आपका इलेक्ट्रिशियन है एक आदमी जो पहना हुआ है, ये डस्ट मास्क है ये आपका, ठीक है। ये डस्ट मास्क आपको लगा कर रखना होता है। किससे सेव करता है ये आपको, किससे बचाता है आपको? ये सेव करता है आपको डस्ट से, धूल कन, बालू से, ठीक है। जो आपको आपके जब आप सांस ले रहे होते हैं तो जो धूल कन हवा में रहती है वो आपके नाक से हो करके, आपके माउथ से हो करके आपके शरीर के अंदर ना चला जाए, तो उस टाइम हमें ये डस्ट मास्क पहनना होता है। नेक्स्ट है आपका Safety Full Body Harness. ये आप दिख रहा है आपको, ये है आपका Safety Full Body Harness, ये जो है, ठीक है। अभी Safety Full Body Harness का काम क्या होता है कि अगर आप किसी सर्टेन हाइट पे उठ करके काम कर रहे हो, मतलब मान लीजिए आप दो मीटर से ज़्यादा के हाइट पे अगर आप जा कर के काम कर रहे हो, तो आपको यहाँ पर ये Safety Full Body Harness आपको पहनना होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। देखिए ये Safety Full Body Harness इस तरह से पहना जाता है। ये जो एक इलेक्ट्रिशियन है और आप इस तरह से देख रहे हैं यहाँ पर ये पहना हुआ है, ये इस तरह से आपके चेस्ट को पूरा टाइटली ये बकल्ड कर देता है, आपके कमर को भी, मतलब आपके रिस्ट को भी टाइटली ये करके आ, कस देता है ये, ताकि आप जो है आपको अगर आप, और ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर जो लास्ट में ये जो दिख रहा है आपको, ये जो आपको लास्ट में जो दिख रहा होगा ये, और ये आपका हेल्प करता है। अगर आप किसी सर्टेन हाइट पे आप काम कर रहे हो तो ये आपका वहाँ पर क्या होता है, वो एक तरह का उसको हमको क्या करना पड़ता है, फिक्स करना पड़ता है, ताकि अगर मैं जब हो सकता है अगर मैं पैर स्लिप कर जाऊँ मैं सर्टेन हाइट से मैं गिरूँ तो ये मुझे फ्लोट कर दे हवा में, ठीक है। डिटेल में पढ़ेंगे इसके बारे में भी हम लोग नेक्स्ट वाले क्लास में, इसके पार्ट टू वाले क्लास में। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है आपका Reflective Jacket. Reflective Jacket आप लोग देख रहे हो यहाँ पर, ये आपका Reflective Jacket बोलते हैं इसको हम लोग। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका Safety Gloves. नेक्स्ट है आपका क्या है, Safety Gloves, इसको हम लोग बोलते हैं Safety Gloves. नेक्स्ट है आपका Safety Shoe, आपके पैरों को बचाता है ये Safety Shoe. तो ये टोटल हमारे क्या थे, आठ PPEs थे, ठीक है। सबसे पहला हम लोगों ने देखा हेलमेट के बारे में, ठीक है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आप लोगों को। Safety Helmet सबसे पहला, सेकेंड है आपका Safety Goggles, थर्ड है आपका earplugs, fourth one is dust mask, fifth one is safety full body harness, sixth one is reflective jacket, seventh one is safety gloves to protect your hands, and the eighth one is safety shoe to protect your leg. I hope आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। और PPE का ये पहला क्लास था और इसका पार्ट टू क्लास जल्दी आएगा, ठीक है। ये आपके देख रहे हैं टोटल आठ PPEs हैं, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। जैसे ये इलेक्ट्रिशियन है जो आपके पैरों में आपका शू पहना हुआ है और साथ ही साथ हैंड ग्लव्स भी ये पहन के रखा हुआ है, सेफ्टी बेल्ट, Reflective Jacket, इसके सर पे Safety Helmet, ईयरबड, ठीक है, ये आपका आई गॉगल्स जो है, Safety Goggles, ये सब ये पहन करके रख रहा है। तो ये एक एग्जाम्पल मैंने दिखाया है कि यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको पहन करके तैयार होना है, रेडी होना है, ठीक है। I hope आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा, ठीक है। अगर आपको ये क्लास अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक करो, करके मुझे बताओ कि हाँ आपको अच्छा लग रहा है ये क्लास, ठीक है। सब्सक्राइब करो, ठीक है। और ऐसे नेक्स्ट अपडेट लेते रहने के लिए जो नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस करो और कमेंट करो, बताओ कि हाँ सर कैसा हुआ क्लास, नहीं हुआ, ठीक है ना, अच्छा बुरा जो भी आपको, आप बताइए मुझे कि हाँ ऐसा ही क्लास चल रहा है, कैसा क्लास चल रहा है, अच्छा लगेगा मुझे। चलिए thank you. Part one PPE part one के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं हम लोग, बाय।